दिएयों को लेकर नीचे जाएंगे मन बहुत खराब है मतलब बात करने का भी हां खोल रहाएं पिछले मन दो दो दिनों से ना विडियो बना पा रहा हूं मैंने विडियो बनाया था आमित मॉन्डल करके तो इहां यहां नहीं अंदर बैठके बात करेंगे चलो आओ आज से एक हप्टे पहले साथ दिन पहले एक लड़का मेरा यहां आया था आमीस मॉंडोल करके उनका घर हम लोगों का नया पैरट दिपंकर का नया जो बार्ड बीडिंग फार्म बन रहा है वहां मतलब रास्ते में जाते-जाते पड़ता है उनका घर भाया का भी एक यूट मतलब आपना पैरों से खड़ा नहीं हो पाता है मन था कि एक बर मिलेंगे मिलेंगे तो एक दिन हम लोगों का नया फार्म जहां बन रहा है वहां से मैं लौट रहा था रास्ते में आते-आते देखा कि स्कूटी लेके और एक या दो दोस्तों के साथ ऐसे राइट करते हु और पिछले साथ दिन पहले अमित एक प्रोग्रम बनाया मेरे पास यह आया और दोनों ने मिलके विडियो बनाया मैं बुल रहा था कि मैं भी आमित को देखके इंस्पायर होता था क्योंकि ओ फिजिकली चैलेंगे मतलब उसका वेस्ट कोमर का निचे का हिस्सा बिलकुल भ सदूर की बात है कि ऋमल अगर ओचाता था मान पिता जी साथ है मतलब पूरा परीबारूंस वह उनका मन का बल इतना है मन का जोर इतना है वह कि बहुत मेंद किया यूटीव साथ तो देता है लेकिन यहां मदलब प्लाटफॉरम में एक अच्छा जगा बनाना बहुत मेहनत की काम है कितना ज्यादा मैहनत कितना ज्यादा कठोर परिष्रम करना पड़ता है उसके बाद जाके सफलता मिलता है सक्सेज मिलता है तो बहुत मैहनत के बाद उन्होंने एक अच्छा जगा मतलब 300 के मोर दें 300 के सब्सक्राइबर्स बना लिया फेस्बुक में भी पेज ओपेन किया चारों तरफ से आरनेंग शुरू हुआ उनका उनके मुझे स्टोरी मतलब बात करते करते मेरे पास रो दिया था कि दादा ऐसा एक टाइम था कि जब बाहर का लोग बोलते थे उनका प्रिता मता को कि ऐसे लड़के को जन्म क्यों दिया जन्म होके मेरा बंगोले में अगर कह दो वरि लिफम बात करते-करते ऑब रो दिया थी दादा मैं क्या करूं मेरा जन्म हुआ ये गलत मेरा गलत ही कहां है मेरा भी आँखंव में आश्वा गया था तो उसके बाद बहुत स्ट्राइगेरी के बास क्या बताओ मुझा हम सिरफ खुसी आना, हैपी आना शुरू हो था मैं भी एक plan बना लिया था कि दो पाच दिन के अंदर उनका उहां जाएंगे बहुत सारा plan बनाया था वो और क्या बताओं कि बहुत सारा चीज मैंने अल्रेडी किया था उनका उम्हा लेके जाएंगे और दो दिन पहले suddenly Samiran Barik, Samiran Barik उनका भी एक YouTube चैनल है, Snake Rescue करता है, Samiran Barik का call आया रात की साड़े 9 या 10 ऐसे कुछ हो रहा था, कि दादा आपने आमित के बारे में कुछ सुना, मैंने कहा, नहीं तो मैंने तो कुछ नहीं सुना, उसके बाद Samiran ने बोला कि आमित का दो दिन, तीन दिन पहले, जिनको मैंने गोद में लिया, गोद में मतलब फार्म से लिया के यहां बैठाया, और बात करके इतना अच्छा लगा था, वो एकदम इतना अच्छा भापना का एक लड़का है, कि उनका मन एकदम साप था, बहुत बात हुआ, कि दादा मैं इतन स्ट्राइगल करके यहां तक आया, बहुत अच्छा लग रहा था कि इतना मेहनुत के बाद, जब कोई किसी को सक्सेज मिलता है मेरा, देखिए, उनके साथ मेरा ज्यादा दिन का कोई जान पैचन नहीं है, लेकिन एक दिन में वो आया, उसे मैं गोद में लिया, लेके वहा आया, उसको खाना खिलाया, लांज बन्ज सब हुआ, और मैं विस्वास नहीं कर पा रहा था कि, मतलब ऐसे कुछ जाना दिन का बात नहीं, एक हप्ता, साथ दिन का पहले का बात है ना, तो मैं तो मन का अंदर क्या चल रहा था, मैं कहने नहीं पाहूंगा, मैं विस्वास नहीं कर पारा था कि कि मतलब कैसे क्या हो सकता है तो उसके बाद समीरन ने बोला उनको आभी डायमंड हावर हॉस्पिटल में वहां भरती कर आए गया है वहां से फिर से पीजी या ऐसे कहीं लेके जाएंगे उनका खुशी का दिन अभी अभी शुरू होने जा रहा था उनका खुशी का दिन अभी अभी उपर वाला भगवान क्या वह उसका जो हबात में खवर मिला के ऑओ सादेनली बना के बोख खाली बोट खाली में जाएंगे वो लोग खाली में गुमने के लिए ये अब विडियो बनने के लिए उसका मामा जी और मामी मामा मामी के साथ और सैथ हमको जहां खबर मिला के वो उनका उनका जो स्कूटी था वो मलेब एक्सटा जो फीजिकल चलेंज लोगे लिए जैसे होता है ना एक्सटा फुल लगाना साइट में बैठने के लिए एक जगा तो वह बैठ रहा था और मामा जी स्कूटी राइट कर रहा था और आंट जी ममी जी भी बै और बाकी दोनों तो चोट आया लेकिन ठीक है अमित का क्या हुआ देखिए जब उसका कोमर का वेस्ट का नीचे का हिस्सा तो यह नहीं करता है तो जब एक्सिडेंट हुआ अगर हम लोगों का पैर सही सलमत है तो हम लोग बैलेंस कर सकते हैं या कुछ कर सकते हैं साइध मेरा कलपना है कि उसका सफर पर बहुत गैरा चोट आया और उसके बाद क्या बता हुआ जब यहां आया था तब वह अभी आखों के सब्सक्राइब ज्यादा दिन तो नहीं पैठे थे यहां यहां मेरा जो गोल्डन प्ले बटन है हाथों में लिया यह मेरे भी बहुत ही जल्दी आने वाला है और इसी का बीच में क्या बताओं अधियर निवर प्रेश और अधियर उनका सांती के लिए प्रेश किजिए का सब और क्या बता हुआ उनका परिबार अभी खुशी के खुशी का यह आ रहा था उनका वह ठीक है थैंक्यू सिर्वे ही बताना था आप सभी के साथ सेर करना था अभी तक विस्वास नहीं हो रहा है मन से यह विस्वास नहीं कर पा रहा हूं कि आउमीद नहीं है आप सब भी मनल बहुत श्रागल किया था लड़का बहुत बहुत मेहनत करके अभी सिर्फ एक सब्सक्राइब के बाद उसके बाद जब आनंद का टाइम हुआ वह नहीं रहा उनका उनके लिए सांती कामना करता हूं आप लोगी सब्सक्राइब कीजिए थैंक्स